तो हे गैस में आज आज सामने लेकर केए ह witness XV200 काISAर्टिंग रमइंडर केसे अटाथे हैं मैं अपको वीडियो में दिखाने वाला हूं तो servicing reminder हटाने के लिए आपको पहले तो kill switch को on करना है जैसे kill switch on करेंगे आपको इसमें दो button दिखेगा M और S आपको S बाला button को press करकर रखना है और key को up कर देना है और जैसे ही 10 second हो जाए आपको key को on कर देना है बटन को दबाई रखना है 10 second तक तो देख सकते हैं अभी 10 second हो गया है तो मैं key को on करता हूं और key को on करने के साथ आपको button को दबाई रखना है जब तो कि यह servicing reminder हटना जाए तो देख सकते हैं servicing reminder हट चुका है तो इसी तरह से आप अपना X-Pulse 200 का servicing reminder हटा सकते हो